नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज Navratri के दूसरे दिन Maa Brahmacharini स्वरूप की हुई पूजा। बच्चों को स्कूल पहुंचाने की जिम्मेदारी नीतीश सरकार ने इन्हें सौंपी। जातीय गणना पर नीतीश सरकार को Supreme Court से मिली बड़ी राहत। Emergency Care Response System के लिए देश के पांच जिलों में बिहार के इस जिले का हुआ चयन। रवि शास्त्री ने पाकिस्तान गेंदबाज शाहीन अफरीदी पर निकाली भड़ास। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Durga Puja को लेकर एक्टिव हुई Bihar Police. 15 अक्टूबर से Durga Puja की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में Bihar Police मुख्यालय की ओर से Durga Puja समेत आगामी पर्व त्योहार को लेकर सभी जिलों को अलर्ट कर दिया गया है। वहीं इसके अलावा 20 से 29 अक्टूबर तक सभी पुलिसकर्मियों की छुट्टी को भी रद्द कर दी गई है और हथियार सत्यापन करवाने का भी आदेश दिया गया है। विधि व्यवस्था के अपर पुलिस महानिदेशक संजय सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि Durga Puja के लिए जिला पुलिस बल से अतिरिक्त पुलिस मुख्यालय के स्तर से 12,500 सिपाही लाए जाएंगे। वहीं इसके अलावा 20 सैप की 33 कंपनी की भी प्रतिनियुक्ति की जाएगी और साथ ही केंद्र से भी 12 कंपनी केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल का भी अनुरोध किया गया है। वहीं नीतीश कुमार की ओर से भी पुलिस मुख्यालय को अलर्ट रहने का निर्देश दिया गया है। राज्य के बयालीस हजार स्कूलों का रोज हो रहा निरीक्षण। स्कूलों के नियमित निरीक्षण को और अधिक व्यापक व सख्त बनाने के लिए प्रतिदिन करीब बयालीस हजार स्कूलों का निरीक्षण किया जा रहा। मालूम हो कि राज्य में सरकारी स्कूलों की कुल संख्या पचहत्तर हजार तीन सौ है। ऐसे में ऐसे में हर दूसरे दिन सभी स्कूल में अफसर व कर्मी निरीक्षण करने पहुंच रहे हैं। मालूम हो कि सबसे अधिक स्कूलों का निरीक्षण 9 अक्टूबर को किया गया था। बता दें कि शुरुआत में प्रतिदिन पंद्रह हजार स्कूलों का निरीक्षण किया जा रहा था, जिससे कि स्कूलों में शिक्षकों व बच्चों की उपस्थिति में काफी सुधार आया। वहीं इन सब के अलावा हर दिन पैंसठ हजार से अधिक स्कूलों के प्रधानाध्यापक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में उपस्थित हो रहे हैं। आज Navratri के दूसरे दिन Maa Brahmacharini स्वरूप की हुई पूजा। आज Navratri का दूसरा दिन है। ऐसे में आज मां दुर्गा के ब्रह्मचारिणी रूप की पूजा की गई है। कहा जाता है कि Maa Brahmacharini ज्ञान, बुद्धि और विवेक देने वाली है, इसलिए इनकी पूजा विद्यार्थियों के द्वारा विशेष रूप से की जाती है। बता दें कि Maa Brahmacharini को साक्षात ब्रह्मा का स्वरूप माना जाता है। मालूम हो कि Maa Brahmacharini सफेद रंग के वस्त्र धारण की हुई है और उनके दाहिने हाथ में जाप की माला और बाएं हाथ में कमंडल सुशोभित है। Maa Brahmacharini के नाम से ब्रह्म का अर्थ है तपस्या और चारिणी का अर्थ है आचरण करने वाली। ऐसे में अगर हम शब्दों में कहें तो माँ का दूसरा स्वरूप तप और आचरण को दर्शाता है। मालूम हो कि Navratri के नौ दिन माँ दुर्गा के अलग अलग रूपों की पूजा की जाती है। जातीय गणना पर नीतीश सरकार को Supreme Court से मिली बड़ी राहत। आज Supreme Court के द्वारा बिहार में हुई जातीय गणना से जुड़े एक मामले की ट्रांसजेंडर भी एक जाति है को मानने से इनकार करते हुए ट्रांसजेंडर की याचिका को खारिज कर दिया गया और यह स्पष्ट कर दिया गया है कि ट्रांसजेंडर कोई जाति नहीं बल्कि एक अलग ग्रुप है और इन्हें अलग ग्रुप में सूचीबद्ध करना ही सही है। ऐसे में अब ट्रांसजेंडरों की याचिका होने को बिहार की नीतीश सरकार के लिए बड़ी राहत के तौर पर देखा जा रहा। इससे कोर्ट ने नीतीश सरकार द्वारा ट्रांसजेंडर को जाति नहीं मानने को सही ठहरा दिया है। मालूम हो कि हाईकोर्ट ने भी कहा था कि ट्रांसजेंडर कोई जाति नहीं बल्कि एक ग्रुप है।
Emergency care response system के लिए देश के पाँच जिलों में बिहार के इस जिले का हुआ चयन। केंद्र सरकार के पायलट केस के तहत अगले एक साल में Emergency Care Response System से लैस करने के लिए देश के पाँच जिलों में से बिहार के भी एक जिले का चयन किया गया है, जो कि गया है। इस बात की जानकारी राज्य के स्वास्थ्य अधिकारियों के द्वारा दी गई है। बता दें कि आपातकालीन देखभाल प्रतिक्रिया प्रणाली के लिए मॉडल विकसित करने के लिए भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, नई दिल्ली और बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा सहयोग किया जा रहा, जिसमें परिवार, एम्बुलेंस और सुविधा आधारित मॉडल शामिल है। मालूम हो कि प्रोजेक्ट के तहत युवाओं को प्रशिक्षित किया जाएगा ताकि वे इमरजेंसी के दौरान अपनी भूमिका निभा सकें। Navratri में teacher training को लेकर शिक्षक संघ ने 48 घंटे का दिया ultimatum. बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा जारी किए गए नए फरमान के अनुसार कि Durga Puja की छुट्टियों में भी शिक्षक प्रशिक्षण लेंगे और शिक्षक संघ के द्वारा भारी आक्रोश दिखाया जा रहा है और इस फैसले को वापस लेने की मांग की गई है। बता दें कि इस संबंध में प्रारंभिक शिक्षक संघ के संयोजक राजू सिंह के द्वारा कहा गया है कि सरकारी विद्यालयों में Durga Puja का अवकाश पहले से ही घोषित है, ऐसे में छुट्टी को रद्द करना कहीं से भी सही नहीं है। इसको लेकर शिक्षकों में आक्रोश है। उन्होंने कहा कि हमें प्रशिक्षण लेने में कोई समस्या नहीं है, लेकिन यह प्रशिक्षण Durga Puja के बाद भी दिया जा सकता है। ऐसे में अगर सरकार हमारी मांग को पूरा करते हुए अपने आदेश को वापस नहीं लेती है तो 48 घंटे के बाद प्रशिक्षण का सामूहिक रूप से बहिष्कार किया जाएगा। Rotary Club of Patna Kankarbagh की ओर से आयोजित किया गया Dandiya Night. Navratri के शुभ अवसर पर Rotary Club of Patna Kankarbagh की ओर से रेड कारपेट बैंकेट हॉल में Dandiya Night का विधिवत आयोजन किया गया। मुख्य अतिथि मनीष सिन्हा एवं guest of honour B K Srivastava ने क्लब के सम्मानित सदस्य एवं अतिथियों को Navratri के शुभकामना देते हुए कार्यक्रम का शुभारंभ दीप प्रज्वलित कर किया। Dandiya Night में मां भगवती के आराधना एवं भक्तिमय गीत एवं आरती से संपन्न हुई। कार्यक्रम के कन्वेनर गरिमा मिश्रा, मंच संचालन डॉक्टर दीप्ति सहाय एवं किरण कुमारी ने किया। इस कार्यक्रम में डांडिया महिला वर्ग, पुरुष वर्ग और युगल में महिला पुरुष ने नृत्य से सभी का मन मोह लिया। डांडिया किंग और क्वीन अवार्ड से नवाजा गया। इसके अलावा कई प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया, विजेताओं को पुरस्कृत किया गया। क्लब के अध्यक्ष रवि शेखर सिंह, सचिव अजीत कुमार सिन्हा, पीडीजी डॉक्टर राकेश प्रसाद ने चार लाभार्थियों के बीच सिलाई मशीन का वितरण किया। BPSC ने जारी किया बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा का फाइनल आंसर शीट। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित एक दशमलव सात शून्य लाख पदों के लिए ली गई शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल हुए थे, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि BPSC की ओर से रिजल्ट से पहले इस परीक्षा का फाइनल आंसर शीट जारी कर दिया गया है, जिसे अभ्यर्थी H T T P S colon slash slash B P S C dot B I H dot N I C dot in slash पर जाकर देख सकते हैं। मालूम हो कि इस संबंध में BPSC की ओर से अपनी वेबसाइट पर जानकारी शेयर की गई है। वहीं अगर इस परीक्षा के रिजल्ट की बात करें तो मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार रिजल्ट जारी करने की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि रिजल्ट भी बहुत जल्द ही जारी कर दी जाएगी।
120 नगर निकायों में आजीविका समूह के गठन का काम शुरू। राज्य में नवगठित 120 नगर निकायों का स्वरूप बदलने के साथ ही इनमें गठित स्वयं सहायता समूह को तब्दील करके आजीविका समूह बनाया जा रहा है। बता दें कि इस संबंध में नगर विकास एवं आवास विभाग के द्वारा ग्रामीण विकास विभाग को पत्र लिख दिया गया है ताकि इन समूहों का स्थानांतरण पूरी तरह से विभाग में किया जा सके। बता दें कि विभाग की ओर से फिलहाल सभी नगर निकायों को स्ट्रीट वेंडिंग कमेटी बनाने का निर्देश दिया गया है ताकि इसके बदौलत नए सिरे से आजीविका समूह के गठन की प्रक्रिया शुरू की जाए। मालूम हो कि आजीविका समूहों का गठन होने के बाद इन्हें राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन से भी फंड मिलना प्रारंभ हो जाएगा। बगीचे से शराब की बड़ी खेप बरामद। बिहार में वर्ष 2016 से पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कोई खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन शराब तस्कर इसके बावजूद भी तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जा रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला मुजफ्फरपुर के मनियारी थाना सलौत गाँव के एक बगीचे से मनियारी थाना अध्यक्ष उमाकांत सिंह को मिली गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करते हुए तीन लीटर विदेशी शराब बरामद किया गया है। हालांकि छापेमारी की भनक लगते ही तस्कर भागने में सफल हो गए। बच्चों को स्कूल पहुंचाने की जिम्मेदारी नीतीश सरकार ने इन्हें सौंपी। बिहार सरकार के द्वारा राज्य में बच्चों को उनके घर से स्कूल पहुंचाने की जिम्मेदारी टोला सेवकों को दी गई है, जिसके तहत टोला सेवक अपने कार्य क्षेत्रों में जाकर देखते हैं कि बच्चे स्कूल पहुंच रहे हैं या नहीं। ऐसे में अगर कोई ऐसा बच्चा पाया जाता है जो स्कूल नहीं जा रहा तो उन्हें स्कूल भेजने की जवाबदेही टोला सेवकों की होती है। बता दें कि बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा इस संबंध में प्रतिदिन जिलों से रिपोर्ट भी ली जा रही। वहीं जिलों से मिली इस रिपोर्ट के आधार पर यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि राज्य में औसतन साढ़े छह लाख बच्चों को टोला सेवक प्रतिदिन उनके घर से स्कूल पहुंचा रहे हैं। मालूम हो कि राज्य में 10 से बारह हजार ऐसे बच्चे हैं जो विभिन्न कारणों से स्कूल जाना छोड़ चुके हैं। गार्ड के लिए पुलिस बल से सेवा लेना होगा महंगा। गृह विभाग के द्वारा निजी इकाइयों जैसे कि बैंक, संस्थान, प्रतिष्ठान की सुरक्षा के लिए प्रतिनियुक्ति पुलिस बल पर होने वाले खर्च की प्रतिपूर्ति के लिए समेकित दर बढ़ा दी गई है और साथ ही नई संशोधित दर भी जारी कर दी गई है, जिसके अनुसार अब राज्य में इंस्पेक्टर स्तर के पदाधिकारी को निजी सुरक्षा में रखने के लिए हर रोज पाँच हजार तीन सौ बेरासी रुपए खर्च करने होंगे। तो वहीं सिपाही के लिए दो हजार छह सौ तिरसठ रुपए, दारोगा के लिए चार हजार तीन सौ एक रुपए, सहायक अवर निरीक्षक के लिए तीन हजार पाँच सौ चौहत्तर रुपए, हवलदार चालक के लिए तीन हजार एक सौ बीस रुपए, हवलदार के लिए तीन हजार छियासी रुपए और चालक सिपाही के लिए दो हजार नौ सौ उनहत्तर रुपए प्रतिदिन खर्च करने होंगे। अगले साल तक बनकर तैयार हो जाएगा नया कलेक्ट्रेट भवन। बिहार की राजधानी पटना का नया समाहरणालय का निर्माण अगले साल मार्च तक पूरा कर लिया जाएगा, जिसके बाद एक ही छत के नीचे सभी उनतालीस विभाग के कार्यालय रहेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके निर्माण में जुटे इंजीनियरों के मुताबिक इसके उत्तर में गंगा नदी तो वहीं दक्षिण में गांधी मैदान है। उन्होंने बताया कि संरचना का काम दिसंबर तक पूरा कर लिया जाएगा और फिर फिनिशिंग टच दिया जाएगा। मालूम हो कि इसके परिसर में लोगों को पर्याप्त जगह के साथ साथ शौचालय और पेयजल समेत लगभग दो ओपन पार्किंग और 240 बेसमेंट पार्किंग की सुविधा मिलेगी। वहीं इसके अलावा यहाँ 200 लोगों, 80 लोगों और 40 लोगों के बैठने के लिए कॉन्फ्रेंस रूम का भी निर्माण किया जाएगा। लालू परिवार को लैंड फॉर जॉब मामले में कोर्ट से मिली बड़ी राहत। आज यानी कि 16 अक्टूबर को लैंड फॉर जॉब मामले में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का परिवार दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट के सामने पेश हुआ, जहां Lalu yadav के परिवार के वकील के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि इस मामले में Lalu yadav, राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव को व्यक्तिगत पेशी से छूट मिले। इसके बाद कोर्ट की ओर से वकील के अनुरोध को स्वीकार करते हुए मामले की अगली सुनवाई 2 नवंबर को करने का निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि इस मामले में बीते 4 जुलाई को सीबीआई की ओर से सप्लीमेंट्री चार्जशीट दायर की गई थी, जिसमें बिहार के उप मुख्यमंत्री और Lalu yadav के छोटे बेटे तेजस्वी यादव का भी पहली बार नाम शामिल किया गया था। रवि शास्त्री ने पाकिस्तान गेंदबाज शाहीन अफरीदी पर निकाली भड़ास। बीते शनिवार को विश्व कप 2023 का 12वां मुकाबला भारत और पाकिस्तान के बीच खेला गया, जिसमें भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ 7 विकेट से जीत हासिल कर ली। वहीं इस दौरान हिंदी कमेंट्री कर रहे भारतीय टीम के पूर्व हेड कोच रवि शास्त्री के द्वारा पाकिस्तान टीम के प्रमुख तेज गेंदबाज शाहीन शाह अफरीदी की जमकर आलोचना की। उन्होंने कहा कि शाहीन अफरीदी अच्छे गेंदबाज है, वो नई गेंद से विकेट निकाल सकते हैं, मगर आपको मानना पड़ेगा कि अगर नसीम शाह नहीं खेल रहे हैं और पाकिस्तान का स्पिन आक्रमण इस तरह का है तो मुश्किल होगी। उन्होंने कहा कि शाहीन अफरीदी कोई वसीम अकरम नहीं है, अच्छे गेंदबाज है, मगर इतना भी ज्यादा चढ़ाने की जरूरत नहीं है। जब है ठीक ठाक है तो बोलना चाहिए कि वो ठीक ठाक है, चढ़ा के नहीं बैठाना चाहिए कि जब बहुत जबरदस्त है, ऐसा नहीं है, ये मानना पड़ेगा। आज से इवनिंग न्यूज में हम अपने दर्शकों के लिए एक खास सेगमेंट ला रहे हैं, जिसमें हम न्यूज बुलेटिन के अंत में अपने दर्शकों से 5 सवाल पूछेंगे। यह सवाल इसी न्यूज से जुड़ा होगा, ऐसे में आपको इन सभी न्यूज को ध्यान से सुनना है और उसका सही सही जवाब देना है। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वाले यूजर का नाम हम वीडियो के लास्ट में लेंगे। हमारा पहला सवाल है, बिहार राज्य में सरकारी स्कूलों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए पचहत्तर हजार तीन सौ स्कूल, ऑप्शन बी साठ हजार स्कूल, ऑप्शन सी अस्सी हजार स्कूल, ऑप्शन डी चौहत्तर हजार तीन सौ स्कूल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पचहत्तर हजार तीन सौ स्कूल। अगला सवाल, विश्व कप 2023 का 12वां मुकाबला किस टीमों के बीच खेला गया था? Option A Bharat Pakistan, option B Bharat Australia, option C Australia Pakistan, option D Australia Sri Lanka. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए भारत पाकिस्तान। अगला सवाल, Navratri के दूसरे दिन मां दुर्गा के किस रूप की पूजा की जाती है? Option A Chandraghanta, option B Kalratri, option C Brahmacharini, option D Siddhidatri. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ब्रह्मचारिणी। अगला सवाल, Emergency Care Response System के लिए देश के 5 जिलों में बिहार के किस जिले का चयन किया गया है? Option A Araria, option B Gaya, option C Patna, option D Nalanda.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी गया। अगला सवाल, कितने नगर निकायों में आजीविका समूह के गठन का काम शुरू हो रहा है? ऑप्शन ए 120 नगर निकाय, ऑप्शन बी 125 नगर निकाय, ऑप्शन सी 130 नगर निकाय, ऑप्शन डी 115 नगर निकाय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 120 नगर निकाय। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है पार्वती रॉय, गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, नुन्नू गोलू कुमार, रंजीत मिश्रा, प्रदीप कुमार, मुट्टू रंगीला, भान प्रकाश मौर्य, कुश कुमार यादव, रविशंकर, राजा कुमार, प्रयाग सिंह, नौशद अंसारी, सिद्धार्थ कुमार, पवन सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार रोहित शर्मा के बाद भारतीय क्रिकेट टीम का अगला कप्तान कौन होना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।